हेलो गाईस कैसे हैं आप सब लोग स्वागत आप सब लोगा हमारी यूटूब चल मैं इसका नाम एवन सर और मैं हूँ आका सर्मा आज आप लोग को समझाने वाला हूँ टॉपर सीक्रेट इस्टेडी इस्टेटजी वो कौन-कौन सी स्टेडी है जो टॉपर लोग से अपना यह वीडियो हर एक स्टुएंट के लिए जो किसी भी एक्जाम के प्रपिशन कर रहा हो चाहें वो यूपर हो चाहें नायन तो या टैन तो या फिर कोई भी कमपेटिशन एक्जाम हो आप इन चीजों को पहले सीखिए सुनिए समझिए और उसके बाद माँने फॉलोग तो सबसे पहले नमबर की अगरां बात कर लेते हैं जो हम सबसे बड़ी बिग मिस्टिक करते हैं वह है दोंट फोलो मैंनी टीचर्स आपको बता दें कि हम जब हम जब तीचर हैं हमने क्लास में बहुत सी बार देखा है कि जब हम कोई क्लास लेते हैं ठीक है तो कोई किसी और से बढ़ लिए मतलब वो अलग लग टीचर्स को बदलते रहते हैं जो कि उनकी यह सबसे बड़ी मिश्टिक है अगर बाइचांस मालेजिए देखो आपको क्या काम करना है जब भी आप किसी टीचर से जुड़ें मनलब की कोचिंग में जुड़ें या फिर किसी ए करना नहीं है अगर आप इस तरीके से करते हैं तो आपको कुछ भी समझ में नहीं आएगा जैसे माल दीजे अगर कोई बच्चा मुझसे पढ़ने के लिए आ गया तो वह कभी छोड़ गया ही नहीं है लेकिन कुछ बच्चे फिर भी ऐसे होते हैं जैसे मालो एक लड़का ह अगर आप हमसे जुड़े हैं या आप किसी टीचर से जुड़े हैं तो आप उससे लगाता जुड़े रहिए और अच्छे तरीके से पढ़ते रहिए ठेके ना चलिए पहली मिस्टिक आप लोगों को समय आ गई दूसरे नमबर की है प्रोक्रास्टिनेशन बहुत से लोग अगरा दाट पांस गंटे पढ़ना है अपतों मेला जीजा लगा दिनी है फिर भी वो नहीं कर पाता कल से पढ़ों और कशल कर गे उसका बहुत समय लॉस हो चुका होता है लेकिन आपको बताते हैं कि इस कल से पढ़ोंगा वाला जो सेंटेस से इसे कर देता है तो आपको तो आपको क्या काम करना है लगातार जितना भी आपका टार्गेट है उस टार्गेट को डिली अचिप करो कल से पढ़ने वाला जो कॉंसेप्स है खतम कर दीजिए तीसरे नमबर का है सेल्फ डाउट आपको बताते हैं जब आपको खुद पर वरुसा नहीं होगा तो दूसरा आप पर क्या वरुसा करेगा बहुत से लोगों को खुद में नेगेटिव थौट्स बढ़े रहते हैं कि यार मेरे हैं तो मतलब की 60 परसंट थे अब मैं 12 में हूं 12 में 90 परसंट कैसे लूगा थे लिएगा हैं इसे इतना प्रसंट में करते हैं हम से ना हो पाएगा का-टा भाए-बाइ खतम तो फिरो पाएगा आपको बतादें ए layeriner इसे बहुत से नीट कए इस्कूमेंस वाले हैं कि जिन्होंने 9 मनलब की 10 में 12 में उनका इतना अच्छा इसको नहीं था लेकिन फिर भी उन्होंने खुद के बलपा खुद की मेनत लागे को डिली स्टुड़ी करके डिली मनलब की चीहों को सीख कर एक्जाम क्रेक की है पहली बार में तो आपको बता दें जब तक आप खुद पर डाउट करते रहोंगे तो दूसरा तो आप पर डाउट करेगा लेकिन आपको क्या काम करना खुद पर डाउट नहीं करना खुद से बोलना है कि पहले पास्ट में जो आपका हुआ बस छोड़ो ठीक है लेकिन आपको बताना है पास्ट आपका फूचर डिस सकते हैं लास्ट वाइंट है जोगी सबसे ज्यादा इंपूरेंट है वह एंपेरिंग विद अदर्स आपको बता दें हम लोग लगातार दूसरों से कंपरेशन करते करते रहते हैं है कि मतलब कि हमारा जो दोस्त है वो उसकी इतनी परसेंट है या मालो हमारे चाचा लड़का उसकी इतनी परसेंट है घरबाले भी हमारे कंपरेशन करते रहते हैं तो आपको क्या काम करना है आपको कंपरेशन दूसरों से नहीं करना है आपको क्या काम करना है जैसे मानलो आज है और अभी है आपको क्या काम करना है आपने क्या काम किया अभी एक शेटर इस्टार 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 इस्टरी करने के लिए आज आपने गंटे पड़ा फिर आपने क्या काम उसकी कॉंसर्प किया फिर उतने खुछ से टेस्ट दिया इस तरहीं से डेली क आपको improvement करते चलना है अगर आप इस तरीके से करते रहेंगे अगर आपका high school में मालो 60% था और अगली ये बार first year में अगर आप 70% भी लिया है तो आपको बता दें आप में काफी improvement है आप 12 में मालो आपने क्या काम गया 85% लिया है मला काफी improvement है आपको compression खुझ से करना है कि high school में इतने थे और 12 में में 85 है 60 से 85 पर आप पहुंचके मला आप मने खुद को improvement किया है तो आपको compression दूसरों से निकरना खुझ से करना है कि लगातर आप काम कर रहे है लगातर आप study कर रहे है मलाप खुद को लगातर improve करना है खुद पर आप लोगों को काम करना है मनलब दूसरे बच्च देखो जो व्यक्ति दूसरों से कंप्रिशन करता रहेगा वो हमेशा दुख में बढ़ा देगा वो हमेशा चिंदा में रहेगा वो हमेशा टेंसल में मिलेगा आप लोगो आपको क्या काम करना दूसरों से नहीं करना बता है लगातर करना है जब आप काम करते रहोगे आपमें लगातर improvement आती रहेगी comparison मत करो खुष से करके देखो कि कल मैंने ये क्या आज मैंने क्योंगा है ये बस दिखने आप लोगों को जब रातको सुएं आप लोग तो खुछ से कुछें कि आज आपने इतने घंटे पड़ाय करने वाद अधन से एक हवाज आते हैं कि आज मज़ा आ गया तेंशन फ्री कि जो में टागेट थे मैं टागेट टीली अचीब कर ला हूं तो आपको बताएं डिली टागेट अचीब करना बहुत ज्यादा इंप्रेंट है बहुत बड़े टागेट बनाओ छोटे चोटे टागेट बनाओ और अचीब करते रहो तो इस तरीके से आप यह जो मैं चार्चियों बताएं इन चार्चियों को आप फोलो कीजिए और आप टाइए मैंने जैसे कि आप लोगों को बना कि मैं आपको एक प्रोस्ट काम लोग युद्ट सुनने के लिए तयार हो न आप हमें इन मैंसे कौंसी गलती करते हैं पर तो आप हमें ये बताएं फिर एक मैं जो आपको प्रोसट पर दा रहा हूं उसको फील करके दिखना जैस जैसे मालों मैंने चॉग्लेट बुला अलग तरिके से हो سकते हैं तो बच्चे क्या च्षाया काम करते हैं बहुत अच्छी तरिकए से ओर ज्याधा मेहनत करते हैं जिस्से क्यों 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 जब वह अच्छी तरिके MAS progressed लेख आए तो हमें चैगलेट मिलेगी करेंगे तो उनके माइंड में यह है कि अगर हमने इसमें अच्छे मार्स लेकर आए तो हमें चॉक्लेट मिलेगी उसी तरह किसे तुमने देखा भी होगा कि आपने देखा होगा कि हमारे हाइस्कुल में या मानलो 12 में हमारे घरवाले बोलते हैं कि एक्जाम में 90% से उपर आ हुआ यह चीजां बहुत जरूरी है और आपको बताते हैं अभी अभी 2022 का जब रेट आयता नीट का तो एक घटना तो मुझे मैंने खुच्छों का दी एक स्ट्वेंट था जो नीट की प्रिपेशन करता था उसकी मम्मी ने बोलिया कि घर में पकवाल जब बनेगा जब त इतना इतनी बात बोली थी तो भाईरे भाई मतलब मिठाई के लिए मतलब परगवान के लिए उस लड़के ने जीजान लगा दी और सेलेक्शन ले लिया वास में यह है रिवाड की पावर यह सत्य घटना है यह मैंने अभी खुद 2022 में खुद देगी थी तो इस तरीके से आपको study करनी है इस तरीके से आप लोगों को मनलब preparation का यह वाला study अपनानी है और उसके साथ साथ में आपको जो भी हम बातें बताते हैं हम अपने experience से जो भी चाहां आप लोगों को सिखाते हैं उनको follow किया गरो जिससे कि यह कि आपको इंचियों का फाइदा मिल सके और आ आपने किसी का मनलब किसी का भला किया तो थेंक्यू गए थेंक्यू ना बोलकर आपने क्या काम करना है तो आपने मालों यह वीडियो देखिए तो आपको बस तीन लोगों को यह वीडियो सेंड करनी है इसके अलाबा मैं तुमसे कुछ नहीं चाहता हूं बस आप तीन भाता दूरु कर ने का प्रयास करते रहें लेकिन अगर आप नहीं करेंगे गते हुद्य कर ने का